कि अपने हाथ को कर लेता हूं सानिटाइज यह भी डबिंग नाव एम रेडि टी रिवीव दिस केशो 9000 इन बहुत से डिमांड और बहुत से सवाल थे कि आपने यमा के लिए तो काफी सारे आपने सीजन बना दिये केशो के कस्टमर है हम हमारे लिए कोई भी आपने रिवीव नी डाले तो स्पेशली यह खुशकबरी है केशो 9000 इनके कस्टमरों के लिए आप लोगों के लिए मैं 5-6 सीजन बनाने जा रहा हूं इसके बारे में आपको बिल्कुली डिटेल्ड आपको जानकर ही मिलेगी कि किस तरीके से इसको यू किया था और उसे भी आप लोगों ने खूब एंजॉई किया अंटोल्ड कंपैरिजन यमा आई फाइंड वस के शो 9000 क्यूंकि इन दोनों की वोड़ में बहुत सी सिमिलेरिटी जान डिस सिमिलेरिटी जान क्वालिटी जान बिल्ट क्वालिटी जान जिसके बहुत से सवाल से गिरे वे हैं और मतलब सवाल से कंफ्यूजन्स हैं कि भई ले तो ले कौन सा लें बहुत कंफ्यूजन्स तो इसलिए ये तो सबसे पहले हम केश्यो 9000 का एक स्टार्टिंग वेलकम तो दे बीजी इंडिया दे कंवेट बीजनेस चनल नाट अली बीजनेस दे कंवेट सॉ ज्यादा लॉंग भी वीडियो ना बनाया है चोटा वीडियो और बहुत कुछ इसमें इन्फॉर्मेशन हो बहुत सारे स्टप्स हैं और मैं आपसे बात करते करते मैं इसके बारे में ऑपरेट नहीं और से सारे ऑप्शन बताता हूं सबसे पहले इसको प्लग कर देता हूं यह एडाप्टर प्लग इन ऑप्शन है यह प्लग हो गया है डिरेक्ट और यह मैं आउफ बटन में आउन करता हूं यहां पर बुक स्टेंड होता है लेकिन मैंने इसका यूज निकिया उसकी जुरुत नहीं है क्योंकि आप मुझे देखने हैं यह रेट बैटन मैंने आउ किया प्रेस किया और बहुत ही सुन्दर तरीके से केश्यों डिजिटल स्क्रीन दिखाई देता है और यहां पर सब बिल्कुल दिखता है क्या चीज़ एक्टिव है यह आप नजर रखें स्क्रीन पर मैं आपको इसका लेट पैन दिखा तहों यह है लेट पैन यह है राइट एरिए राइट पैन ऐखने सेंटर एरिया तो इसे तीन भागों में केश्य वालों ने डिवाइट किया हुआ है सबसे पहले लेफ पैन में लेफ पैनल में साउंड में डाता हूं साउंड हमेशा इतना ना रखें जितनी जरोता है I mean 70% या 50% इतना रखें ज्याद अचाहें और सभी क्यूकबर्ट के लि लाइफ और स्पीकर लाइफ बढ़ जाता है तो मैं कुछ आपको जो जरुतमंद ऑप्शन्स है प्यानों बहुत सुंदर होता है अच्छा होता है देखिए और इसके बारे में अन्बॉक्सिंग सब मैंने आइलिंक में दिया हुआ है इसको मैंने सबसे पहले हमने आफर दिया था मार्केट में और आफर्स भी आप देखते हैं साथ साथ पे यूनाव बीज इंडिया जेम्स वेबसाइट में जाकर तो जल्दी सब आपको कुछ यह काफी बड़ा होता है यह मैं ऐसे नहीं होता और दबाने में काफी मतलब यह काफी कमफ़टेबल लगता है चैक कोई भी कीबोर्ड की ना अगर आप सुबह शाम इसको आप बहुत रफ और यूज़ करेंचा कोई भी ब्रैंड और रोलन कॉर्ट यहां लेकिन आप उसक यह एक नेचरल बात है एक नेचरल समझ की बात है कि अगर कोई भी कीज हो अगर सौफ्ट आप हैंडल करेंगे तो कई सालों तक यह आपके साथ रहेगा और लेकिन आप इसको रैश यूज़ करेंगे तो चैक कोई भी ब्रैंड क्यों ना वह एफेक्ट उसमें मतलब कुछ कुछ नुकसान होगा उसके कि और मेक के अंदर की बात वतातो हूं यह कोई भी बताता चाहिए यमा हो चाहिए कोई भी ब्रैंट को ना हो की बोर्ड में की की कोई वारेंटी नहीं आती मालिवी आपने की तोड़ दिया यह कि आपका खराब हो गया दो मेने में यह साल बर म लेकिन कीज की प्रॉब्लम आ जाती है फिजीकल वारंटी में यह बहुत से लोग नहीं बताते बेचने वाले आपके ते हैं तो इसलिए कीज की जिम्हेदारी आपकी है यह यह ना सोचें कि आपने महेंगा कीबोर्ड ले लिया तो ज्यादा चलेगा ठीक है 5 साल 10 साल 20 साल को कोई भी प्रॉब्लम यह आएगा हमने तो 10 साल 20 साल की यूज करे हुए कीबोर्ड भी है ठीक है सब आपके यूज के अपर है कि आप कैसे मैं साथ साथ आपको एक बात बता देता हूं देखो यह टच रेस्पॉंस होता है लाइटा टच पुना लाइटा सूंड केगों वै यहां पर बटन है और इस स्क्रीन में आपको दिखेगा टच का इंडिकेटर यह दिखिए यह डॉट हड़ जाएगा अगर आप नए हैं नई यूजर है तो कुछ अंदर की बात है मैं आपको आने वाले क्लास होता है मैं चाइस धीरे बजाओं ताइट साथ करूं दिखे अब मैं टैट्राइट आन कर देता हो अन बने रहें अब टैट्रेंस कर रहा है तो हमेसा यह ध्यान रखेंगी टैच को आफ करके यूज करें उसके बाद मैं आपको बता हम डोन सेलेक्ट करना तो यैजरूरी औप्शन है ये मैं सब आपको बिगिनर समस्या अप्शन बता होंगा टोंस क्या होता है वाइस देखें यह रहा टोंस यहां पर लेफ्ट पैनल में टोंस यानि कई तरह के जो इंस्ट्रुमेंट्स जैसे होर्मोनियम बैंजो प्यानो और गंस गिटार्स एक्जाफोंस आपको कोई भी चीए आपको एचीए तो इस बटन को दवाएं में है या बी में है और नीचे भी आप रिदम्स के लिए ऐसा ही देखेंगे पैटन ठीक है तो यह बहुत अच्छा आप्शन है बैतरीन आप्शन है यह केश्यो 9000 इन में है और प्रोफेशनल कीबोड में इस बचट में इस रेंज में आपको यह आप्शन मिल रहा है मैं यह बहुत ही बैतरीन आपको यह आफर दे रहें केश्यों वाले ठीक है एक ही सेट में एक ही सेट में जैसे चर्च में या और किस्टा में कॉलेज में को फंक्शन है आपको जल्दी से और किस्टा में कुछ है यह स्टिंग लेलिया मैंने कि mãoखको मैं एमेशा है और मैंने के दवाया स्ट्रिंग लिखाव है और देखे श्टिंग्स के आवाज शिर हो जाएगी आप नमबर भी स्तमाल कर सकते हैं के टेगरी भी यूज़ कर सकते हैं बहुत ही उम्दा ऑप्शन है अगला आक्ष्ण आपको बता रहा हूं जैक्जा फोन है जैसे मैं मुझे जैक्जा फोन चीज़ अगर अब पिच्च बैंड यूज़ करेंगे इस तरह के इंस्ट्रूमेंट के साथ जैसे यह जैक्जा फोन इसके वारे मैं नेक्स्ट प्लास में बताऊंगा और इंडियन्स है यह दिखेंडियन मैं आपको सर्व इंट्रेक्शन बता रहा हूं मैं कुछ पर्फॉर्मेंस नहीं करूंगा मैं नहीं करना चाहता क्योंकि बहुत प्रोफेशनल कीवर्ड आने वाले सीजन्स में मैं तक्रीम पांस सचे सीजन्स के बनाने वाला हूं आप बने रही है मेरे साथ तो अग्ला ओप्शन आपको बता रहा हूं स्टाइल्स जिसे रिजम्स कहते हैं केशों में रिजम्स कहते हैं यह माल करों जो भी पैंड होती है उससे कहते हैं रिजम्स यह देखेंड टोन्स के नीचे होता है रिजम्स बिल्कुल सेम इसमें भी A-Pattern, B-Pattern मिल जाता है, A में आपके Pops, Rocks, Zazz और B में मिल जाता है, Beat, Dance, Latin World, Enjoyable, Piano, User Rhythms, Ballot, इसमें भी Light जल जाता है, जैसी मुझे B में चाहिए तो B में लाइट जलाना पुरता है, फिलाल मैं A यूस कर रहा हुए देखिए, इस सब के बारे में अभी मैं नहीं बताना चाहता, क्योंकि आप Confuse हो जाएंगे, मैं यह बिल्कुट beginner यह देगे, Start कीजिया, Start, Stop, Filling, For Example, At The Same Time, मुझे अगर रिदम में, मुझे Indian चाहिए, देखिए मुझे, बस एक बटन दबाना Indian बटन, और सारा कुछ Indian रिदम चेंज हो जाएगा, भांग रहा एक, भांग रहा वन, डाइल बटन से आप बदल सकते हैं, दादरा, तीन ताल, भजन, चब ताल, इंडी पॉप, इंडी पॉप ताल, दमार, साराज तान, कवाली, केरला, देखिए, जो भी आपको चाहिए, आप सेलेट करके बस आपको Start बटन दबाना है, फिल कर रहा हूँ, Adaptive Variation बदल रहा हूँ, तो मैं SIMPLE बता रहा हूं, आपको Next,將ज में ह concept ही बहुत हायर, बटाहूं और ऐसा है दोनों की जो डिमांड मार्केट में ऐसे है कि खुद बेचने वाला कन्फीज है कि आप बेचें किसको बेचे कैसे बता है और लेने वाले कन्फीज है कि यह ले हो तो इसलिए मैं हमारे सब्सक्राइबर्स और वीवर्स के लिए यह वीडियो बना रहा हूं क्योंकि मैं आने वाले वीडियो में आपको बहुत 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 बताने वाला हूं अंटोल्ट कंपारिजन जरूर देखें आपको मैं उसमें बताऊंगा कि इसका रिदम इसका रिदम कैसा है इसका टोन कैसा है वो रिदम और उस चीच को जरूर देखें और स तो आपको दिखाना चाहता हूं कैसे लेते हैं हार्मोनियम 2 हार्मोनियम 3 रियास प्रैक्टिस के लिए बहुत बैतरीन है मैं आपको एक free classes इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं बहुत से मेरे subscribers और viewers पूछ रहें कि सर जी आप class कप start कर रहे हैं class नहीं लेंगे क्या actually आपको कोई भी कुछ कह रहे थे कि हम आप करना चाहते हैं आप चाहे तो आप बता दीजिए मैं गया ना चाहता हूं हमारे viewers के लिए ये free में एक छोटा सा class है आने वाले जोना professional class हम start करने जा रहे हैं को इस समें अक्ति आप आता एक दो तीन सार पांच पर feat संट अक्ति करिए उ den जेने तो इस पहले और दूसरे अक्टिवा को छोड़ दें, कॉट्स के लिए, ठीक है? सबसे पहले मेरे साथ इस लेसं को फॉलो कर लें, हार्मोनियम ले लें सारी दामा पादानी साथ फिर उसके बादा पुरिटर रिवर्स यह क्लैसिकल है, और मैं वेस्टर में बता रहा हूँ, क्योंकि कॉट्स के लिए आपको वेस्टर में सीखना बहुत जरूरी है, यह देखिए सेम है, सेम अक्टिवा, सेम टोन है, you can follow like this C, B, E, F, G, A, B, C, C, B, A, G, F, E, B, C तो बहुत सिंपल है, मैं आपको क्या क्या बता है, on-off button, volume control, ठीक है, और फिर keys कैसे use करा है, keys qualities के बारे में, build quality के बारे में आपको बता है, मैंने, tone selection कैसे किया जाता है, उसके बारे में मैंने आपको बता है, जैसे voice की भी कहते हैं, और styles कैसे select करते हैं, उसे बता है, beginners के ल आपको मैंने यह सब इसमें बताया है, मैं बार-बार एक ही बात बता रहा हूँ कि यह professional keyboard है, इसमें यह class मतलब काफी नहीं है, इस class के जरी, इसमें बहुत से options है, arranger keyboard है, बहुत छोटे बच्चों के लिए से खरीद के ना दे, I mean जो बहुत ही beginners, जो बहुत junior, यह मैं आपक कोई यह कोई advice नहीं दे रहा, just यह एक भाई के तोर पे या आपके relation के तोर पे समझिए, एक friendly, मैं आपको advice करा हूँ, छोटे बच्चों के लिए ज्यादा बैतर नहीं रहागा, जो बहुत छोटे हैं, I mean 10 साल से भी कम के, तो 10 साल से अगर उपर के, अगर kits हैं, junior हैं, और उनके लिए दिलाज़, और speaker quality बहुत बढ़िया है, bass reflection इसमें speaker मिलता है, जिसका effect इतना बढ़िया होता है, आप जब use करेंगे तो आपका ऐसले, subwoofer चल रहा हूँ, यह देगे मैं western चला की दिखाता हूँ, आंदर base reflection इसमें बहुत अच्छा मिलता है, बहुत अच्छा मिल बहुत माइक लगा सकते हैं, सस्टेंज लगा सकते हैं, लेफ्ट राइट चैनल लगा सकते हैं, साउंड्स के लिए, सस्टेंज पैडल लगाने के लिए, माइक अलग से लगा कि यूज कर सकते हैं, यह सारे professional keyboard में मिलने वाले option जो आने वाले सीजन आपको बताने जा रहा ह आइलिंग में बहुत से keyboard का, बहुत से आपको items का unboxing मिलेगा, एक trinity करें keyboard जो सिर्म मात्र 8500 रुपे का है, और इतना बढ़िया keyboard है, केश और Yama के साथ आप मिला सकते हैं, I mean है तो नहीं, लेकिन उसको आप compare कर सकते हैं, कम बचेट में अगर बच्चें को दिलाना चाहते है ठीक है तो उसका मैं iLink में बटन दे रहा हूँ, आप उसको जाएक चेक कर लिजें, मैं आपको bag, keyboard, combo offer भी दे रहे हैं, तक्रिमत 9500 के तो देखिए हो सकता है मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सब्ते का stock है, एक्चलि ये वीडियो पुराना है, मैं dubbing कर रहा हूँ, ये द headphone मिल जाता है, I mean ये पूरा setup पूरा देखिए, फिचर में आपको दिख रहा है, ऐसा setup दे देते हैं, और तक्रिवन साड़े 8000 से 9000 तक का market में मिल रहा है, ये हमारा regular bag है जो first category में आता है, इस bag को हम market में दे रहे हैं, जो regular bag जब हम से कोई मांगता है, तक्रिवन साड़े 800 800 तक का बिखता है, और इस तरह के से comfortable है, सभी keyboard जिसमें अंदर आ जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, Casio 9000, Yamaha 500, ये first quality है, अगर किसी अब shop में भी जाते हैं, तो इस तरह का keyboard मिल जाता है, और उसके बाद इस stand है, जो हम हमारे पास से बहुत ज़्यादा जाते हैं, हम manufacture भी करते हैं, और यहों बता हूँ, तो अगर आप keyboard हम से लेते हैं, तो bag stand का हम charging लेते हैं, मतलब 400, 400 में bag और stand देते हैं, या 500, 500 में देते हैं, यानि कोई आप सोच में नहीं सकते, Amazon Flipkart से भी सस्ता, I mean, इतने बड़े-बड़े, और बड़िया brand, बड़िया quality है, थैंक यू रहिए, God bless you, और मैं जाने से पहले, आप सबको दुबारा सीजन 3 में मुलाकात करने के लिए मैं इंतजार कर रहा हूँ, बाबाई, थैंक यू